Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग history का आज चौथा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जो आपके उत्तर प्रदेश lt_grade परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और इसके पहले का पार्ट आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, हंटर आयोग ने किसके विकास पर अधिक बल दिया? तो हंटर आयोग ने जो है प्राथमिक शिक्षा पर अधिक बल दिया था। अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच के पश्चात जो है शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा करने के लिए अठारह सौ बयासी ईस्वी में डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग की नियुक्ति किया गया। यह आयोग जो है प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा की समीक्षा तक सीमित था। इस आयोग की रिपोर्ट में प्राथमिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर विशेष जोर दिया गया था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने अठारह सौ बासठ में इंदु प्रकाश का प्रकाशन किया? तो जस्टिस रानाडे, यहाँ पे भी ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इंदु प्रकाश एक आंग्ल मराठी पत्र था जिसका प्रकाशन साप्ताहिक तौर पर किया जाता था। इसमें भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष तथा ब्रिटिश शासन की आलोचना से संबंधित आलेख प्रकाशित किए जाते थे। अठारह सौ बासठ ईस्वी में इस द्विभाषी पत्रिका को एम जी रानाडे द्वारा जो है संपादित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में पहली बार अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की थी? तो ये बॉम्बे शहर में आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती का एक महत्वपूर्ण पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश, इसको भी आप याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, जिसको ए डब्ल्यू ह्यूम कहते हैं, एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी आईसीएस अधिकारी। इन्होंने जो है वर्ष किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय संघ का गठन किया था? तो ये किया था अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। ठीक है, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में एक सेवानिवृत्त अंग्रेजी अधिकारी ए ओ ह्यूम के प्रांतों के साथ एक संस्था बनाई, इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना की गई। और इस यूनियन ने पूना में जो है अठारह सौ पचासी ईस्वी में राष्ट्र के विभिन्न प्रतिनिधियों का सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया। लेकिन पूना में हैजा फैल जाता है उस समय, और उसी वर्ष यह सम्मेलन जो है बम्बई में आयोजित किया गया। गोकुलदास तेजपाल संस्कृति स्कूल बम्बई में जो है अट्ठारह दिसंबर अठारह सौ पचासी को इंडियन नेशनल यूनियन का पहला अधिवेशन हुआ। और इसी सम्मेलन में जो है दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इस संगठन का नाम बदल करके जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया था। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय संघ पूछा है तो इसकी स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा, दादा भाई नौरोजी के सहमति से। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में 1900 में विनायक दामोदर दास सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समाज को कहा जाता था। तो गुप्त समाज को मित्र मेला कहा जाता था। यहाँ पे भी ये ऑप्शन सही हो जाएगा। महाराष्ट्र में विनायक दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समाज को मित्र मेला कहा जाता था। मित्र मेला की स्थापना जो हुई थी अट्ठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में की गई थी। हालांकि अलग अलग किताबों में इसका स्थापना का अलग अलग दिया है और 1904 में मित्र मेला अभिनव भारत में परिवर्तित जाकर के हो गई थी। ठीक है, अलग अलग किताबों में जो है 1900 दिया है। ठीक है, और मुख्य रूप से 1899 में ही इसकी स्थापना कर दी गई थी। तो इन दोनों पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। और 1904 जो है, 1904 में इसका नाम बदल करके जो है अभिनव भारत कर दिया गया था। तो इन दोनों में से कंफ्यूजन मत होइएगा, ये सही आयोग द्वारा 1900 ही माना जाता है और किसी किसी किताबों में अट्ठारह सौ निन्यानवे भी दिया हुआ है और आयोग जो है 1900 को सही माना था। तो यहाँ पे दो तीन पॉइंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा अगर प्रश्न पूछता है। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी भाप से चलने वाले जहाज एस एस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका कब पहुँचे थे? दक्षिण अफ्रीका के किस शहर में पहुँचे थे ये पूछा है प्रश्न में। तो ये डरबन में पहुँचे थे। गांधी जी 24 वर्ष की उम्र में जो है अट्ठारह सौ तिरानवे में एक गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ला का मुकदमा लड़ने के लिए भाप से चलने वाले जहाज एस एस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका के डरबन गए थे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन किस सन में प्रारंभ हुआ? तो असहयोग आंदोलन आपका प्रारंभ हुआ था 1920 में। ठीक है, असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1 अगस्त 1920 को की गई। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष भीतर स्वराज प्राप्त करने का नारा दिया। असहयोग आंदोलन के दौरान ही मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद न्यायालय का बहिष्कार करके जो है आंदोलन में कूद पड़े थे। तो बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी का इक्कीस ग्यारह सूत्री चेतावनी दिया गया था। इन चेतावनियों के संदर्भ में क्या सही है पूछा है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, पहला इसमें दिया है रुपया डॉलर विनिमय दर को कम करना, बिल्कुल सही है। भू राजस्व में 50% की कमी करना, ये भी सही है।
राजनैतिक कैदियों को रिहा करना, ये भी सही है। तो ग्यारह सूत्रीय चेतावनी मांग में ये तीनों था, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत से पूर्व महात्मा गांधी ने आंदोलन को टालने का पूरा प्रयास किया था तथा वायसराय जो लॉर्ड इरविन था, इसके समक्ष ग्यारह सूत्रीय मांग पत्र रखा गया और इसमें मुख्यतः सेना के खर्च तथा सिविल सेवा के वेतनों में 50 परसेंट की कटौती, पूर्ण शराबबंदी, राजनैतिक कैदियों को रिहाई, रुपए की विनिमय दर कम करना, लगान में 50 परसेंट की कटौती, नमक पर सरकारी सा, साझेदारी एवं नमक कर को समाप्त करना, ये सभी मांगे ग्यारह सूत्रीय मांगों में शामिल था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनुभवी स्वतंत्रता सेनानी, लेखक और शिक्षाविद के एम मुंशी ने निम्नलिखित में से किस संगठन की स्थापना की? तो ये भारतीय विद्या भवन की स्थापना किया था के एम मुंशी ने, ठीक है, और इसकी स्थापना इन्होंने 1938 में किया था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ए नेशन इन मेकिंग के लेखक कौन है? तो ए नेशन इन मेकिंग के लेखक हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ये इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे, बिल्कुल सही है। उन्होंने लकड़ी के बक्से में अनाज भंडारित किया, गलत है। सिंधु घाटी सभ्यता पंजाब, सिंधु, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों को कवर करती है, गलत है। सिंधु के लोग कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा, गलत है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। सिंधुकालीन अर्थव्यवस्था सिंचित कृषि, अधिशेष पशुपालन, दस्तकारी तथा आंतरिक और विदेश व्यापार पर आधारित थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सिर्फ इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचगव्य में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? पंचगव्य जो बनाया जाता है, तो पंचगव्य में तुलसी नहीं पड़ता है, गाय का दूध, गोबर, गाय का घी, गाय का मूत्र, ये सभी पंचगव्य मिलके बनाया जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम को किस रूप में जाना जाने लगा? तो गौतम को बुद्ध के रूप में जाना जाने लगा। यहाँ पे भी ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म में तीन रत्न दिए जाते हैं और उन्हें निर्वाण का मार्ग कहा जाता है, तो वे क्या हैं? तो सही विश्वास, सही ज्ञान, सही आचरण, ये तीन रत्न माने जाते हैं जैन धर्म के, ठीक है। जैन धर्म के तीन रत्न हैं सही विश्वास यानी सम्यक दर्शन, सही ज्ञान यानी सम्यक ज्ञान और सही आचरण यानी सम्यक आचरण, ये तीन रत्न बताए गए हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उसकी विजय का उल्लेख करता है? तो ये है तेरहवां शिलालेख, ठीक है। कलिंग युद्ध तथा उसके परिणामों के विषय में अशोक के तेरहवें शिलालेख से विस्तृत सूचना प्राप्त होती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला है, मथुरा कला स्कूल कब अपने शिखर पर पहुंचा? तो ये पहुंचा था कुषाण काल में, ठीक है। मथुरा कला स्कूल कुषाण काल में अपने इस शिखर पर पहुंचा था। मथुर, मथुरा कला स्कूल में निर्मित बुद्ध की मूर्तियों में ओढ़ने के वस्त्र के कई तहें जो है दिखाई गई हैं और सिर के चारों ओर आभा मंडल को अत्यधिक सजाया गया है। तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला है, गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक कौन थी? तो ये थी प्रभावती गुप्ता, प्रभावती गुप्त, ठीक है। गुप्तकालीन प्रसिद्ध महिला शासिका प्रभावती गुप्त थी। वह चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री एवं वाकाटक नरेश रुद्रसेन द्वितीय की पत्नी थी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल झील का निर्माण इनमें से किस चोल शासक ने करवाया था? तो ये राजेंद्र प्रथम ने, ठीक है। राजेंद्र प्रथम ने अब अपने गंगा घाटी में अभियान की सफलता के उपलक्ष्य में गंगैकोंड की उपाधि धारण की तथा गंगैकोंड चोलुपुरम नामक नई राजधानी की स्थापना की गई और नई राजधानी के समीप उसने जो है चोलगंगम नामक झील का निर्माण करवाया था। तो चोलगंगम नामक झील का निर्माण किसने करवाया था? राजेंद्र प्रथम ने। अगला है, जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? तो मोहम्मद गोरी ने जो है ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में कन्नौज के शासक जयचंद पर आक्रमण किया। उस समय कन्नौज एक शक्तिशाली राज्य था जिसकी पृथ्वीराज से शत्रुता थी। मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच चंदावर के युद्ध में, जिसमें जयचंद मारा गया था, तो ये चंदावर के युद्ध में मारा गया था। तो इसमें आपका कोई सही नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, चंदावर तो दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो जिन्हें कव्वाली का पिता एवं भारत का तोता भी कहा जाता है, किसके दरबार में कवि थे? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के, ठीक है। अमीर खुसरो जिन्हें कव्वाली का पिता, भारत का तोता, तोता ये हिंद भी कहा जाता है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में दरबारी कवि थे। अमीर खुसरो ने जो है संतलनकालीन सात से अधिक सुल्तानों का काल देखा था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।